तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास नाइन्थ के chapter number one number systems की एक्सरसाइज 1.3 के क्वेश्चन नंबर सेवन, एट और नाइन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में हमें दिया है write three numbers whose decimal expansion are non terminating non recurring. मतलब हमें तीन ऐसे नंबर लिखने हैं जो कि इरेशनल हो, क्योंकि इरेशनल नंबर ही कैसे होते हैं, नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिकरिंग, मतलब नॉन रिपीटिंग। ऐसे नंबर जो कि ना तो टर्मिनेट हो और ना ही वो पूरे के पूरे रिपीट होते हो, ऐसे नंबर्स को ही हम इरेशनल नंबर कहते हैं। जैसे इरेशनल नंबर मैंने यहाँ पर बताए थे नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग, तो हमें उनका डेसिमल एक्सपेंशन लिखना है। तो ऐसे आप कोई से भी तीन नंबर लिख सकते हो, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए मैंने एक नंबर तो यही लिख दिया, जिसमें हम लिख सकते हैं, पहले मैं यहां पर लिख कर दिखाता हूं, थ्री नंबर्स आर। अब वो कौन कौन से नंबर होंगे, जैसे 0.150, फिर 1500, 15 फिर ट्रिपल जीरो, फिर वन फाइव फिर four times zero and so on. ये इसके आगे भी चलता रहेगा। तो इसके अंदर ना तो ये पूरा का पूरा टर्मिनेट हो रहा, क्योंकि देखो यहाँ पर ये जो डॉटेड दिखा रखे हैं इसका मतलब क्या है कि ये इसके आगे भी सॉल्व होगा, मतलब ये पूरा टर्मिनेट नहीं होगा। और नॉन रिकरिंग मतलब इसके अंदर कोई चीज रिपीट भी नहीं हो रही, क्योंकि पहले क्या है यहाँ पर 150, फिर 1500, फिर 15,000। तो इस तरीके के आप नंबर बना सकते हो, तीन नंबर बनाने। जैसे मान लीजिए एक आपने लिखा 0.231, फिर 2311, 23111, फिर 234 टाइम्स 1 और पॉइंट मतलब dash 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 and so on. और नंबर बना लो, जैसे मान लीजिए 0.721, 7211, 72111 और 72 फिर 4 टाइम्स 1 और फिर एंड सो ऑन। तो इस तरीके के नंबर्स आपको बताने थे, ठीक है। कोई भी नंबर बना सकते हो, बस वो नॉन टर्मिनेटिंग हो और नॉन रिकरिंग हो। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 8 में दिया है find three different irrational numbers between the rational numbers five upon seven and nine upon eleven. अब हमें तीन इरेशनल नंबर बताने हैं, किन के बीच के, इरेशनल नंबर बीच के। और इरेशनल नंबर कौन कौन से दे रखे हैं अपने को, फाइव अपॉन सेवन और नाइन अपॉन इलेवन, इन दोनों के बीच में आना चाहिए। तो देखो ये दोनों तो रेशनल नंबर है, लेकिन रेशनल के बीच में इरेशनल पूछ लिया। तो पहले हम इन दोनों का डेसिमल एक्सपेंशन निकालेंगे, उससे हमें पता चल जाएगा कि हमें किस किस नंबर के बीच का नंबर बताना है। फिर इस तरीके के तीन नंबर लिख देंगे जो उनके बीच के आ रहे होंगे। तो पहले हम डेसिमल एक्सपेंशन निकालते हैं किसका, फाइव अपॉन सेवन का।
तो देखिए, सबसे पहले हम निकालते हैं किसका? फाइव अपॉन सेवन का। तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे? फाइव और यहाँ पर क्या लिख लेंगे? सेवन। तो सेवन के टेबल में फाइव तो आना नहीं तो ना जाने की ज़ीरो लगा देंगे, पॉइंट लगाकर ज़ीरो बढ़ा ली। फिर सेवन सेवन जा कितना हो जाएगा? फोर्टी नाइन। कितना बचा यहाँ पर? वन। पॉइंट लगा हुआ है तो फिर से ज़ीरो बढ़ा सकते हैं। तो फिर चला जाएगा ये सेवन वन जा सेवन। कितना बचा? थ्री। फिर पॉइंट लगा हुआ है तो फिर से ज़ीरो बढ़ा लेते हैं। तो सेवन फोर जा कितना हो जाएगा? ट्वेंटी एट। कितना बचा? टू। पॉइंट लगा हुआ है तो फिर से ज़ीरो बढ़ा सकते हैं। सेवन टू जा कितना हो गया? फोर्टीन। कितना बचेगा अब यहाँ से? माइनस करके सिक्स। इधर कर देता हूँ मैं। माइनस करके बचा सिक्स। उसका क्या लगा सकते हैं? ज़ीरो। फिर पॉइंट लगा हुआ है तो ज़ीरो हमने लगाई ली। अब सेवन एट जा कितना हो जाएगा? फिफ्टी सिक्स। कितना बचा? फोर। फिर से हम क्या बढ़ा सकते हैं? ज़ीरो। फिर उसके बाद अब सेवन फाइव जा कितना हो जाएगा? थर्टी फाइव। कितना बचेगा यहाँ पर? फाइव। और फिर उसके आगे क्या लगा लेते हैं हम? ज़ीरो। तो सेवन सेवन जा कितना हो जाएगा? फोर्टी नाइन। तो अब देखिए दोबारा से वही नंबर आना शुरू हो गया, क्योंकि यहाँ पर देखो माइनस करके क्या आ गया था? फाइव। पहले भी कितना था? फाइव। उसके आगे फिफ्टी, फिर दोबारा से फोर्टी नाइन आ गया। तो इसका मतलब अब ये तो चीज दोबारा से रिपीट होने लगी ना, फिर दोबारा टेन आएगा। अब इस टेन में से फिर आप सेवन माइनस करोगे, फिर यही सारी चीज रिपीट होंगी। तो इसका मतलब ये इसके आगे सॉल्व होता रहेगा। इसके अंदर क्या चीज रिपीट हो रही है? ये वाले इतने number seven one four two eight five seven, ये वाले नंबर इसके अंदर क्या हो रहा है? रिपीट। अब दोबारा से क्या आएगा इसके आगे? Seven one four two eight five seven, फिर दोबारा से आने लग जाएगा। तो इसका मतलब हम क्या है, फाइव अपॉन सेवन का डेसिमल एक्सपेंशन लिख सकते हैं zero point seven one four two eight five का बार, ठीक है, क्योंकि इतना नंबर क्या होने लगा, रिपीट होने लगा। तो हमने फाइव अपॉन सेवन का तो डिवीजन निकाल दिया, इसको यहीं पर छोड़ देना है। आप चाहो तो फाइव पर भी छोड़ सकते हो। अब इसके बाद दूसरा क्या है अपने पास, नाइन अपॉन इलेवन। तो आपको अब नाइन अपॉन इलेवन का भी डेसिमल एक्सपेंशन निकालना है। तो आपको नाइन से डिवाइड करना है किसको, इलेवन को। तो नाइन के टेबल में, सॉरी नाइन को डिवाइड करना है इलेवन से, जो ऊपर लिखा हुआ होता है उसको डिवाइड करते हैं। तो इलेवन के टेबल में नाइन तो आना नहीं, तो ना जाने की जीरो, पॉइंट लगाकर क्या बढ़ा सकते हैं, जीरो। तो इलेवन एट जा कितना हो जाएगा, एट्टी एट। कितना बचा, टू, पॉइंट लगा हुआ है तो फिर से जीरो बढ़ा लिया हमने। अब इलेवन के टेबल में ट्वेंटी से छोटा क्या आता है, इलेवन वन जा इलेवन, फिर से कितना आ गया, नाइन। अब देखो नाइन को ही डिवाइड करने चले थे और दोबारा से नाइन आ गया, तो अब ये एट वन रिपीट होने लग जाएगा इसमें। जैसे आप पॉइंट लगा हुआ है फिर से जीरो बढ़ा सकते हैं, तो इलेवन एट जा एट्टी एट, कितना बचेगा, टू, पॉइंट लगा हुआ है फिर से जीरो बढ़ा दी, इलेवन वन जा इलेवन। तो इसका मतलब इसके अंदर यही चीज क्या होने लग जाएगी अब रिपीट। तो हम नाइन अपॉन इलेवन को क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट एट वन का बार। इसके अंदर दो डिजिट रिपीट हो रही हैं, इसके अंदर छह डिजिट रिपीट हो रही हैं। तो अब हमें ये नंबर पता चल गया कि ये दोनों डेसिमल एक्सपेंशन क्या थे। अब इन दोनों के बीच के हमें तीन नंबर लिख देने, ठीक है। अब वो तीन नंबर लिख देते।
तो देखो यहाँ पर अब आप लिखोगे so three different irrational numbers between five upon seven and nine upon eleven are. तो फाइव अपॉन सेवन का मतलब क्या था, ये वाला नंबर, तो आप इसको लिख सकते हो zero point seven one four two eight five, इससे तो नंबर बड़ा होना चाहिए, ठीक है। और जीरो पॉइंट एट वन का बार, इससे कैसा होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। तो इनके बीच के हमें तीन इरेशनल नंबर लिखने हैं, और इरेशनल नंबर ऐसे होते हैं जिनके अंदर ना तो कोई चीज रिपीट हो रही हो और ना ही वो टर्मिनेट हो रहे हो। तो देखिए अब यहाँ पर दो नंबर से पहचान करो, यहाँ पर है जीरो पॉइंट सेवन वन, यहाँ पर है जीरो पॉइंट एट वन। तो जीरो पॉइंट सेवन वन और जीरो पॉइंट एट वन के बीच के नंबर लिखने हैं अब आपको। जैसे मान लीजिए आपने लिखा जीरो पॉइंट सेवन टू, ठीक है, और उसका आगे क्या लगा दिया वन, फिर seven two double one, seven two triple one, seven two, फिर four times one and so on. तो एक नंबर ये हो गया, यही नंबर यहाँ पर भी लिखा था। और कोई नंबर लिख लो जैसे जीरो पॉइंट सेवन फाइव, अभी सेवन फाइव जो है सेवेंटी वन से बड़ा है, एट्टी वन से छोटा है, लेकिन इसको आप, आपको इरेशनल की फॉर्म में लिखना है। तो सेवन फाइव जीरो मान लीजिए, seven five double zero, seven five triple zero, फिर seven five four times zero, और फिर डैश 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 मतलब एंड सो ऑन। और नंबर लिख लीजिए जैसे सेवन एट, तो अब ये सेवेंटी वन और एट्टी वन के बीच का ही आएगा। मान लीजिए इसके आगे आपने लिखा टू, तो seven eight double two, seven eight triple two, seven eight फिर four times two and so on. तो ये तीन इरेशनल नंबर हमने इन दोनों के बीच के लिख दिए, क्योंकि इसका मतलब क्या है फाइव अपॉन सेवन, इसका मतलब क्या है नाइन अपॉन इलेवन, ठीक है। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर एट। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन। तो क्वेश्चन नंबर नाइन हमें दिया है classify the following numbers as rational और इरेशनल। हमें ये जो पांचों के पांचों नंबर दिए हैं इनमें से हमें बताना है कौन सा रेशनल है और कौन सा इरेशनल है। तो रेशनल कौन से होते हैं जिनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, और इरेशनल कौन से होते हैं जिनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में नहीं लिख सकते, जहां पर पी और क्यू क्या होने चाहिए, इंटीजर्स होने चाहिए। तो जैसे सबसे पहले यहाँ पर हमको दे रखा है अंडर रूट में ट्वेंटी थ्री, तो ये रेशनल है या इरेशनल है। तो अगर रूट के अंदर कोई प्राइम नंबर दे रखा हो जो कि रूट के बाहर नहीं निकल सकता तो वो इरेशनल नंबर ही होता है। जैसे यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि अगर कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो वो इरेशनल नंबर है। जैसे ये सारे के सारे नंबर क्या हैं, ये सब इरेशनल है क्योंकि इनमें से कोई भी बाहर नहीं निकल सकता रूट के। जैसे रूट टू हो गया, रूट थ्री हो गया। अब रूट फोर क्यों नहीं लिख रखा, क्योंकि रूट फोर में टू के पेयर बन जाते हैं, वो रूट के बाहर आ जाता है, उसके अपॉन में वन मान सकते हैं, वो रेशनल नंबर है। ऐसे रूट नाइन नहीं लिखा हुआ क्योंकि उसको लिख सकते हैं थ्री इंटू थ्री, ठीक है, उसमें रूट खत्म हो जाता है। लेकिन अब इसको क्या लिख सकते हैं, ये इरेशनल नंबर है, तो हम लिखेंगे रूट ट्वेंटी थ्री Is irrational. और इसका कारण क्या है? कारण वैसे पूछा नहीं है, लेकिन मैं आपको बता दे रहा हूं कि अगर अंडर रूट के अंदर कोई ऐसा नंबर दे रखा हो जो कि प्राइम है, तो हम ये कह सकते हैं कि वो नंबर इरेशनल है। तो यहाँ पर प्राइम नंबर ही दे रखा है ना इसके अंदर, तो आप ऐसे भी लिख सकते हो ये क्या है, is not a perfect square. ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, इसको आप रूट के बाहर नहीं निकाल सकते। उसके बाद आता है सेकंड जी, अंडर रूट के अंदर टू टू फाइव। तो यहाँ पर इसके फैक्टर हो सकते हैं, फैक्टर करके देख लेते हैं। तो फैक्टराइजेशन आपको आता होगा, यहाँ पर टू टू फाइव का फैक्टराइजेशन किया, फाइव से भी कैंसिल कर सकते हो, थ्री से भी। मान लीजिए थ्री से करा आपने, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, वन बचेगा, वन और फाइव फिफ्टीन, तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन। फिर थ्री से करते हैं इसको, तो ये आ गया ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव को फाइव से करेंगे तो कितना आ जाएगा, फाइव बार, और फिर फाइव को फाइव से ही करेंगे तो वन बार। तो इसका मतलब अंडर रूट के अंदर टू टू फाइव को हम लिख सकते हैं अंडर रूट में दो बार थ्री है और दो बार क्या है फाइव, और स्क्वायर रूट में जिसके भी पेयर बन जाते हैं वो रूट के बाहर निकल सकता है। तो ये रूट के बाहर निकल कर थ्री आ जाएगा, यहाँ पर रूट के बाहर निकल कर फाइव आ जाएगा, तो ये कितना हो गया फिफ्टीन। अब इसके अपॉन में कुछ नहीं है तो क्या मान सकते हैं हम, वन। तो इसका मतलब ये कैसा नंबर है, ये हो गया आपका रेशनल नंबर, क्योंकि इसकी क्या बना सकते हैं हम, पी अपॉन क्यू की फॉर्म बना सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर बनाई। और ये परफेक्ट स्क्वायर भी है, किसका, फिफ्टीन का। फिफ्टीन का स्क्वायर करेंगे तो कैसा नंबर आएगा, फिफ्टीन का स्क्वायर टू टू फाइव ही होता है। ठीक है, अब देखते हैं थर्ड वाला पार्ट। तो थर्ड वाले पार्ट में हमें दिया है zero point three seven nine six. तो अब ये रेशनल है या इरेशनल है, तो सबसे पहले तो ये देखिए, इसके अगर यहाँ पर डैश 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 नहीं लगा हुआ, इसका मतलब ये पॉइंट के बाद चार डेसिमल तक ये सॉल्व हो चुका है पूरा, जैसा कि हमने एक एग्जाम्पल भी किया था। देखिए जैसे ये एग्जाम्पल दिया था हमें एग्जाम्पल नंबर सिक्स, तो इसमें अंदर क्या था, पॉइंट के बाद छह डिजिट थी, लेकिन आगे डैश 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 तो है नहीं, तो इसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं पॉइंट हटाने के बाद, जहां पर दोनों के दोनों ही कैसे होते हैं इंटीजर्स, और क्यू की वैल्यू जीरो नहीं होनी चाहिए। और आपने एक क्वेश्चन भी किया था जिसके अंदर चार ही डेसिमल थे, जैसे ये दिया था three hundred twenty nine upon four hundred, तो जब आपने फोर हंड्रेड से डिवाइड किया था थ्री टू नाइन जीरो को, तो ये पूरा का पूरा डिवाइड हो गया था और इसमें रिमाइंडर जीरो बचा था। अगर ये रिपीटिंग वाला होता तो इसके आगे क्या आता है, ऐसे डैश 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 आते, रिमाइंडर जीरो नहीं आता। तो यहाँ पर देखिए इसने आगे ऐसे तो कुछ दे नहीं रखा, तो इसका मतलब हम इसको क्या लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट, पॉइंट को हटा देंगे तो नीचे क्या आ जाएंगे इसमें चार जीरो, वन तो होता ही है और नीचे चार जीरो और आ गए। तो हम लिख सकते हैं कि ये कैसा नंबर है, it is a rational number, क्योंकि इसकी कैसी फॉर्म है यहाँ पर, पी अपॉन क्यू की फॉर्म है और क्यू की वैल्यू जीरो भी नहीं है। ठीक है, अब आगे देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन का फोर्थ पार्ट, इसमें दे रखा है seven point four seven eight, four seven eight और फिर आगे डैश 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 दे रखा है। तो सबसे पहले तो आपको ये देखना है कि ये जो आपके सामने पॉइंट दे रखे होते हैं, मतलब डैश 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 जो दे रखा है एंड सो ऑन, ये दो तरीके के नंबर्स में होते हैं। एक तो होते हैं आपके नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग वाले, ठीक है? और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग वाले जो नंबर होते हैं उनको भी पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखा जा सकता है। हमने बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं ऐसे। अभी जो हमने जीरो पॉइंट सिक्स का बार किया था, जीरो पॉइंट नाइन का बार किया था, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन किए थे ना। जैसे ये देखिए, अगर ये बार वाला क्वेश्चन है तो इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखना जानते हैं ना हम। तो अब अगर इसके अंदर रिपीट हो रहा है तो इसका मतलब इसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, और जो नंबर पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखा जा सकता है उसको हम रेशनल नंबर कहते हैं। और वैसे भी आपको इसमें दिख रहा होगा इसके अंदर रिपीटिंग कोई ना कोई डेसिमल दे रखे हैं, कितने, तीन। तो आप इसको क्या लिख सकते हो, इसको हम लिख सकते हैं कि ये है seven point four seven eight का बार, और अब इस पे बार है तो आप इसको लिख सकते हो कि it can be represented in the form of P upon Q, और इसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में जब रिप्रेजेंट कर सकते हैं, सो इट इज अ कैसा नंबर, रेशनल नंबर, क्योंकि हम बार वाले जो नंबर होते हैं उनको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखना जानते हैं, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर थ्री में किया है, जैसे हमने कुछ एग्जाम्पल्स भी किए थे जिसके अंदर अगर बार वाले नंबर हैं तो उनको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में बना सकते हैं। अब आगे देखते हैं लास्ट वाला पार्ट। तो लास्ट वाले पार्ट में हमें दिया है zero point, sorry, one point one zero, फिर वन डबल जीरो, फिर वन ट्रिपल जीरो, फिर वन, फिर फोर टाइम्स जीरो। तो यहाँ पर देखिए कोई भी डिजिट जो है वो रिपीट तो हो नहीं रही, और ये इसके आगे ये एंड सो ऑन, मतलब इसके आगे भी चलता चला जा रहा है। तो जब ऐसे नंबर होते हैं जिसके अंदर ना तो कुछ रिपीट हो रहा हो और ना ही वो टर्मिनेट हो रहा हो, तो इसका मतलब वो कौन से नंबर होते हैं, उनको हम इरेशनल नंबर कहते हैं। कौन से नंबर कहते हैं नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग को? इरेशनल नंबर। जैसे यहाँ पर था ये पहले वन फाइव, फिर एक जीरो, फिर one five double zero, one five triple zero, तो ऐसा ही कुछ कुछ यहाँ पर है। तो इसको हम क्या लिखेंगे कि it is non terminating non recurring या फिर नॉन रिपीटिंग, ये नॉन टर्मिनेटिंग और नॉन रिपीटिंग है, सो इट इज इरेशनल। ये कैसा नंबर है, इरेशनल नंबर है। ठीक है, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर नाइन। इसी के साथ आपकी ये एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। अगर इसमें कोई डाउट हो तो आप कम, अ, कमेंट करके पूछ लेना, और नेक्स्ट वीडियो में हम देखते हैं इसके नेक्स्ट एग्जांपल्स और इंट्रोडक्शन एक्सरसाइज जो भी है। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।